आज हम बात करने वाले हैं कि लहसुन में जब दूसरी निराई गुड़ाई कंप्लीट हो जाती है और लहसुन का जब कंद बनना शुरू हो जाता है, तब हमें उसके अंदर एक उर्वरक का उपयोग करना है जो आपके लहसुन की मोटाई को काफ़ी ज़्यादा बढ़ा देगा। मोटाई बढ़ने के साथ साथ उसका वज़न भी बढ़ाएगा, उसकी चमक भी बढ़ाएगा और उसकी मजबूती भी बढ़ाएगा। एक उर्वरक है जिसका उपयोग आपको अपनी लहसुन की खेती में करना है। इससे पहले किसान भाइयों, अगर हम बात करें तो शायद मैंने इसके बारे में पहले एक वीडियो में भी बताया था, लेकिन आज मैं स्पेशल वीडियो लेकर आया हूँ। जैसा कि हम सब जानते हैं कि लहसुन में हमें जितने भी सूक्ष्म पोषक तत्व यानी कि माइक्रो न्यूट्रिएंट देने होते हैं, वो हम लहसुन की फर्स्ट निराई गुड़ाई या लहसुन की बुआई के समय दे देते हैं। यानी कि हम जितने भी प्रकार के हम जैविक प्रोडक्ट या अन्य प्रोडक्ट मार्केट से ख़रीद कर लाते हैं, जितनी भी ज़रूरत होती है हम हर साल डालते हैं, वो हम सब डाल देते हैं। उसके बाद हम हमारी जो लहसुन होती है उसको सिर्फ यूरिया डालते हैं दो तीन बार और उसको पानी लगाते हैं और जैसे जैसे उसमें खरपतवार होता है हम निकालते रहते हैं, निराई गुड़ाई करके दो तीन बार उन खरपतवारों को निकाला जाता है। लेकिन किसान भाइयों, हम एक ऐसा उर्वरक है जिसके ऊपर हमारा ध्यान नहीं जाता है। अगर हम उसको हमारी फसल में डालते हैं तो हमको काफ़ी ज़्यादा चमत्कारिक रिजल्ट मिलने वाले हैं। तो उसी के बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो उससे पहले चैनल पर नया आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कीजिए। इस वीडियो को लाइक करके अधिक से अधिक शेयर कर देना ताकि ये जानकारी अधिक से अधिक किसान भाइयों तक पहुंच सके। किसान भाइयों, हम बात करने वाले हैं पोटेशियम सल्फेट के बारे में। अब देखो, ये जो पोटास है ना, वो आपको दो तरीके से मार्केट में मिलेगा। पहले उसके बारे में जान लीजिए, उसके बाद हम बताएंगे कि इसका फ़ायदा और आपको इसको डालना कितना है। देखिए, पोटेशियम सल्फेट आता है एक तो, और एक आता है एमओपी यानी कि म्यूरेट ऑफ पोटास। एमओपी जो आता है वो एक पचास किलो का, चालीस किलो का कट्टा मिल जाएगा, लाल कलर में आएगा वो। और जो पोटेशियम सल्फेट आता है वो एनपीके का जीरो जीरो पचास आता है। ये इन दोनों में फ़र्क है। दोनों में फ़र्क ये है कि जो पोटेशियम सल्फेट आता है वो तो आता है स्प्रे के लिए, और जो म्यूरेट ऑफ पोटास आता है एमओपी, वो डाला जाता है ज़मीन में। तो अगर आपने लहसुन की दूसरी निराई गुड़ाई कर ली है और अगर आप थोड़ा बहुत यूरिया में अगर एमओपी मिलाना चाहते हो तो प्रति एकड़ पंद्रह किलो एमओपी आप खरीद लीजिए, उसको यूरिया के साथ मिक्स कीजिए। यूरिया थोड़ा कम रखना, क्योंकि दूसरी निराई गुड़ाई होने के बाद पौधा बड़ा हो जाता है, उसको इतने ज़्यादा नाइट्रोजन की आवश्यकता पड़ती नहीं है। तो यूरिया आपको यहाँ पर थोड़ा कम रखना है। उसमें आपको लगभग पंद्रह किलो के आसपास एमओपी मिला देना है। इन दोनों को आप निराई गुड़ाई कंप्लीट हो जाने के बाद जब भी आप पानी लगाओगे तो पानी के आगे आगे अपनी फसल में डाल देना।
पोटास के क्या काम होते हैं आपने पहले भी वीडियो में जान रखा होगा, बहुत सारे काम होते हैं पोटास के। जैसा मैंने शुरुआत में ही बताया, वजन बढ़ाना, चमक बढ़ाना, फल का आकार बढ़ाना, ये सारे काम पोटास करता है। जो हमारा जो नाइट्रोजन वगैरह होता है ना, हम डालते हैं, ये सिर्फ पौधे की ग्रोथ बढ़ाने में काम आता है, ये फल को परिपक्व करने में काम नहीं आता है। तो यहाँ पर आपको पोटाश डालना ज़रूरी है। अब हम बात करें जो पोटेशियम सल्फेट है जीरो जीरो पचास, उसका अगर हम स्प्रे करें तो एक किलो को एक एकड़ में स्प्रे किया जाता है और उसका जो पानी होता है वो डेढ़ सौ से एक सौ अस्सी लीटर रखा जाता है, क्योंकि इसके अंदर प्योर पोटास होता है। तो जो प्योर पोटास होता है उसमें अगर हम पानी की मात्रा को कम रखते हैं तो वो हमारे पत्तों को नुकसान पहुंचा देता है। तो डेढ़ सौ से एक सौ अस्सी लीटर पानी में एक kilo N P K zero zero पचास को आप स्प्रे कर सकते हो अपनी फसल पर। इससे रिजल्ट बहुत अच्छे आते हैं, क्योंकि ये पत्तों से डायरेक्ट पौधे के अंदर जाता है, दो तीन दिन में ही अपना रिजल्ट देता है। तो खाद भी आपको कम डालनी पड़ेगी अगर आप स्प्रे कर रहे हो, और अगर आप यूरिया में साथ मिला रहे हो तो एम ओ पी को आपको प्रति एकड़ पंद्रह किलो डालना पड़ेगा। इससे आपको आपकी फसल में बहुत ही ज़्यादा लाभ होने वाले हैं। तो किसान भाइयों, आप इसका उपयोग करें अपनी फसल पर, आपको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।